Jai Mahakali भक्तजनों, मैं आज आपको आदिशक्ति MaaMahakali के बारे में बताऊंगी। MaaMahakali महाकाल अर्थात शिव जी की पत्नी है। MaaMahakali माँ पार्वती का ही रूप है। माँ पार्वती ने ही भयानक राक्षसों का वध करने के लिए महाकाली का रूप धारण किया था। महाकाली माँ को सृजन, संरक्षण और विनाश की देवी कहा जाता है। माता रानी ने महिषासुर, चंडमुंड, धूम्राक्ष, रक्तबीज, शुंभ निशुंभ जैसे अनेकों भयानक राक्षसों का वध किया था। MaaMahakali ही पूरी प्रकृति है। हमारे शरीर का प्रत्येक अंग माता काली की कृपा से बना है। हमारे शरीर में जो प्राण ऊर्जा है वह भी MaaMahakali की ही कृपा का रूप है। हमारे शरीर को जीवन देने वाली, हमारे शरीर के प्रत्येक अंग को चलाने वाली, पोषण देने वाली, हमारा विकास करने वाली MaaMahakali ही है। हमारी आत्मा में जो ये प्राण शक्ति है ये माँ काली का ही रूप है। इसमें MaaMahakali का ही निवास है। सारा ब्रह्मांड, सारी सृष्टि, सारी प्रकृति, सारे जीव जंतु, प्राणी, वनस्पतियां, ये भूमि, जल, वायु, अग्नि, आकाश, सब कुछ महाकाली की कृपा से ही बना है। हमारे शरीर में जो ये सात चक्र हैं, इन सातों चक्रों में MaaMahakali की शक्ति का ही निवास है। कई लोग महाकाली माँ को प्रसन्न करने के लिए जीवों की बलि चढ़ाते हैं। मैं आपको बताऊंगी कि माता महाकाली किसी भी जीव की बलि से प्रसन्न नहीं होती, बल्कि जीवों की बलि देने वालों पर क्रोधित हो जाती हैं, क्योंकि जिस माँ ने सभी प्राणी, जीव जंतुओं को बनाया है, वो माँ भला कैसे अपने बच्चों की बलि से प्रसन्न हो सकती है। अगर आप माँ को प्रसन्न ही करना चाहते हैं तो अपने अंदर से क्रोध, लोभ, घृणा, ईर्ष्या, द्वेष, हिंसा आदि बुरे भावों को निकाल दें। अगर आपके अंदर से सभी बुराइयां निकल जाएंगी तब तो माँ स्वयं ही आप पर प्रसन्न हो जाएंगी। अपने मन को प्रेम, स्नेह, करुणा, दया, क्षमा, परोपकार के भाव, सहनशीलता आदि के अच्छे भावों से अपने इस मन को भर लें, क्योंकि जहाँ पर अच्छे भाव होते हैं MaaMahakali का निवास वहाँ स्वयं ही हो जाता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।